Oriental Higher Secondary School Mirzapur Ahmedabad की यूट्यूब चैनल में आप सभी छात्रों का स्वागत है। सभी छात्रों से निवेदन है कि Oriental Higher Secondary School की यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करो और उसके बाद लाइक करो और ख़ास करके उसको शेयर करना न भूलें। इस पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन के प्रस्तुत करता है कुरैशी गुलाम दस्तगीर आई, कक्षा दस, विषय हिंदी। आज हम काव्य नंबर पाँच, जिसका नाम है मीरा के पद, इसका पुनरावर्तन करेंगे, जिसकी कवियत्री है मीराबाई और साहित्य प्रकार है पद। तो चलो मेरे प्यारे छात्रों, शुरुआत करते हैं हम पुनरावर्तन की। काव्य नंबर पाँच, जिसका नाम है मीरा के पद। काव्य नंबर पाँच, जिसका नाम है मीरा के पद, इसकी कवियत्री है मीराबाई। उसके बारे में आपको कुछ जानकारी दे दूं। श्री कृष्ण प्रेम की अनन्य गायिका मीरा का जन्म जिला जोधपुर मेड़ता, जिसे मेड़वा के नाम से जाना जाता है, उसके निकट कुड़की गांव में मेड़ता महाराज के छोटे भाई रतन सिंह राठौर के यहाँ हुआ था। उनकी एकमात्र संतान थी मीरा। जबकि मीरा जब केवल दो वर्ष की थी, उनकी माता की मृत्यु हो गई। इसीलिए उनके दादा राव दूदा उन्हें मेड़ता ले आए और अपनी देखरेख में उनका पालन पोषण किया। दूदा राव स्वयं वैष्णव भक्त थे। मीराबाई का जन्म ईस्वी सन चौदह सौ अट्ठानवे के लगभग हुआ था। इतिहास में कुछ जगह ये मिलता है कि मीराबाई ने तुलसीदास को गुरु बनाकर राम भक्ति भी की है। कृष्ण भक्त मीरा ने राम भजन भी लिखे हैं, हालांकि इसका स्पष्ट उल्लेख नहीं मिलता, लेकिन कुछ इतिहासकार ये मानते हैं कि मीराबाई और तुलसीदास के बीच पत्रों के ज़रिए संवाद हुआ था। माना जाता है मीराबाई ने तुलसीदास जी को पत्र लिखा था कि उनके घर वाले उन्हें कृष्ण की भक्ति नहीं करने देते। श्री कृष्ण को पाने के लिए मीराबाई ने अपने गुरु तुलसीदास से उपाय मांगा था। तुलसीदास के कहने पर मीरा ने कृष्ण के साथ ही राम भक्ति के भजन लिखे हैं। सबसे प्रसिद्ध भजन है, पायो जी मैंने राम रतन पायो, जो इस काव्य में इसके पद भी हैं। जोधपुर के राठौड़ रतन सिंह की इकलौती पुत्री मीराबाई का मन बचपन से ही कृष्ण भक्ति में लग गया था। मीराबाई के बालमन से ही कृष्ण की छवि बसी थी, इसीलिए यौवन से लेकर मृत्यु तक उन्होंने कृष्ण को ही अपना सब कुछ माना। उनका कृष्ण बचपन की एक घटना की वजह से अपने चरम सीमा पर पहुँचा था। बाल्यकाल में एक दिन उनके पड़ोस में किसी धनवान व्यक्ति के यहाँ बारात आई थी। सभी स्त्रियाँ छत पर खड़ी होकर बारात देख रही थी। मीरा मीराबाई भी बारात देखने के लिए छत पर आ गई। बारात को देखकर मीरा ने अपनी माता से पूछा कि मेरा दुल्हा कौन है। इस पर मीराबाई की माता ने उपहास यानी हँसी में भगवान श्री कृष्ण की मूर्त देकर कहा कि यही तुम्हारा दुल्हा है। यह बात मीराबाई के बाल मानस में एक गांठ की तरह समा गई और वे कृष्ण को ही अपना पति समझने लगी। मीराबाई का भोजराज से विवाह हुआ। उसकी भी मैं बात को बात बता दूँ। विवाह योग्य होने पर मीराबाई के घर वाले उनका विवाह करना चाहते थे, लेकिन मीराबाई श्री कृष्ण को पति मानने के कारण किसी और से विवाह नहीं करना चाहती थी। मीराबाई की इच्छा की विरुद्ध जाकर उनका विवाह मेवाड़ के राजा राणा राणा संगा के ज्येष्ठ पुत्र राजकुमार भोजराज के साथ कर दिया गया। उनके पति 1518 में दिल्ली सल्तनत के शासन शासकों से युद्ध करते हुए घायल हो गए और 1521 में उनकी मृत्यु हो गई। उनकी मृत्यु के बाद पति की मृत्यु के बाद मीरा की भक्ति दिनों दिन बढ़ती गई। मीरा मंदिरों में जाकर श्री कृष्ण की मूर्ति के सामने घंटों तक नाचती रहती थी। मीराबाई की कृष्ण भक्ति उनके पति के परिवार को अच्छा नहीं लगा। उनके परिवार जनों ने मीरा को कई बार विष देकर मारने की भी कोशिश की, लेकिन श्री कृष्ण की कृपा से मीराबाई को कुछ नहीं हुआ। विवाह के कुछ साल बाद ही मीराबाई के पति भोजराज की मृत्यु हो जाने के बाद, पति की मौत के बाद मीरा को भक्त भोजराज के साथ सती करने का प्रयास किया गया, लेकिन वह इसके लिए तैयार नहीं हुई। इसके बाद मीरा वृंदावन और फिर द्वारिका चली गई। वहां जाकर मीरा ने कृष्ण भक्ति की और जोगन बनकर साधु संतों के साथ रहने लगी। कहते हैं जीवन भर मीराबाई की भक्ति करने के कारण उनकी मृत्यु श्री कृष्ण की भक्ति करते हुए हुई थी। मान्यताओं के अनुसार वर्ष ईस्वी सन पंद्रह में द्वारका में वो कृष्ण भक्ति करते करते श्री कृष्ण की मूर्ति में समा गई थी। और कुछ मान्यताओं की बात कर दूं, मान्यता है कि मीरा पूर्व जन्म में वृंदावन की एक गोपी थी और उन दिनों वह राधा की सहेली थी। वे मन ही मन भगवान श्री कृष्ण से प्रेम करती थी। गोप से विवाह होते होने के बाद भी उनका लगाव श्री कृष्ण के प्रति कम न हुआ और कृष्ण से मिलने की तड़प में ही उन्होंने प्राण त्याग दिए। बाद में उसी गोपी ने मीरा के रूप में जन्म लिया। मीराबाई ने वर्षी का मायरा, गीत गोविंद टीका, राग गोविंद एवं राग सोरठा के पद नामक ग्रंथों की रचना की है। मीराबाई भजनों मीराबाई के भजनों व गीतों का संकलन मीराबाई की पदावली में किया गया है। उन्होंने अपने पदों की रचना मिश्रित राजस्थानी भाषा के साथ साथ विशुद्ध ब्रज भाषा में साहित्य में भी किया है। उन्होंने भक्ति की भावना में कवित्री के रूप में ख्याति प्राप्त की। उनके विरह गीतों में समकालीन कवियों की तुलना में अधिक स्वाभाविकता देखने को मिलती है। उन्होंने पदों में श्रृंगार और शांत रस का विशेष रूप से प्रयोग किया। माधुर्य भाव उनकी भक्ति में प्रधान रूप से मिलता है। वह अपने इष्ट देव कृष्ण की भावना प्रियतम अथवा पति के रूप में करती थी। वे कृष्ण की दीवानी थी और रैदास को अपना गुरु मानती थी।
आगे हम मीरा के पद में पहले पद की बात करेंगे। पहले पद की दो पंक्तियां। मेरे तो गिरधर गोपाल दूसरा न कोई, दूसरा न कोई, साधो सकल लोक जोई। मेरे तो गिरधर, गिरधर यहाँ पर भगवान कृष्ण जो है उनका एक नाम जिन्हें गिरधर या गिरिधारी भी कहते हैं। ये गिरधर या गिरिधारी नाम क्यों पड़ा उसकी मैं बात बता दूं। वृंदावन में गोवर्धन नाम का एक पर्वत है। पुराणों के अनुसार कृष्ण ने एक बार राजा इंद्र, जो देवों के देव कहलाते हैं, उनके कोप से यानी कि प्रकोप से व्रज भूमि की रक्षा करने के लिए गोवर्धन पर्वत जो है उसको अपनी उंगली पर उठा लिया था। यानी कि देवों के देव इंद्र राजा जो है उन्होंने व्रज भूमि जो है उनको एक श्राप दिया था और वो श्राप, श्राप के तौर पर उन्होंने ये व्रजभूमि जो है उसके अंदर वर्षा की शुरुआत की थी। इतना वर्षा भेजा कि ताकि व्रजभूमि जो है उस वर्षा के पानी में डूब जाए। लेकिन भगवान श्री कृष्ण जो है उन्होंने गोवर्धन नाम का जो पर्वत था उसको अपनी उंगली पर उठा लिया था और उठाकर व्रजभूमि जो है उसकी इंद्र के प्रकोप से बचा लिया था। इसलिए उनका नाम गिरधर या गिरधारी के नाम से जाना जाता है। उनका नाम तब से ये गिरधर या गिरधारी पड़ा है। आगे हम बात करेंगे, मेरे तो गिरधर गोपाल दूसरा न कोई, दूसरा न कोई साधो सकल। सकल का मतलब होता है सभी। लोक, लोक का अर्थ होता है संसार, दुनिया। जोई, इसका अर्थ होता है देख लिया। यहाँ पे इस पद में कवि मीराबाई कहना चाहती है, मीराबाई कहती है कि जिसने गिरी यानी पर्वत को उठा लिया था वही श्री कृष्ण मेरे जीवन के एकमात्र आधार हैं। हे महानुभावों, मैंने सारा संसार छान मारा, श्री कृष्ण के अतिरिक्त मेरा कोई दूसरा नहीं है। मेरे तो सिर्फ श्री कृष्ण ही है, श्री कृष्ण के सिवा दूसरा कोई नहीं है।
आगे पद है, भाई छोड़िया, बंधु छोड़िया, छोड़िया सगा सोई, साधु संग बैठी बैठी लोक लज्जा खोई। यहाँ पर छोड़िया का अर्थ होता है छोड़ देना, त्याग देना। सगा, इसका अर्थ होता है सगे, रिश्तेदार। सोई, इसका अर्थ होता है वह भी। साधु, इसका अर्थ होता है संत, महात्मा। संग, इसका अर्थ होता है साथ। लोक लाज, इसका अर्थ होता है सांसारिक लाज, जिसे शर्म भी कहा जाता है। खोई, इसका अर्थ होता है गंवा दी, खो जाना, इसका अर्थ होता है गंवा देना। इस पद में कवि मीराबाई कहती है कि भगवान श्री कृष्ण के लिए मैंने अपने भाई, बंधु, बंधु यानी भाई, तथा सभी सगे रिश्तेदारों को छोड़ दिया है और साधु संतों के पास बैठ कर लोक लाज खो दी है। आगे पद है, भगत देख राजी हुई, जगत देखी रोई, अंशुवन जल सिंच सिंच प्रेम बेली बोई। यहाँ पर भगत का अर्थ होता है ईश्वर की भक्ति करने वाले लोग। राजी, इसका अर्थ होता है आनंद, खुश। जगत, जगत का यहाँ अर्थ होता है सांसारिकता में लिप्त व्यक्ति। अंशुवन, इसका अर्थ होता है आंसुओं के। प्रेम बेली, इसका अर्थ होता है प्रेम रूपी लता। लता यानी जो वेल होती है उसे कहते हैं। बोई, बोई का अर्थ होता है बोना।
कवि, कवियत्री मीराबाई इस पद में कहना चाहती है कि सांसारिक व्यक्तियों को देखकर मुझे रोना आता है और भगवान के भक्तों को देखकर मुझे आनंद होता है। गिरधर गोपाल के विरह में निरंतर बहते हुए आंसुओं के जल में मैंने इस प्रेम रूपी लता को रोपा है और साथ ही साथ उसको सींचा भी है। आगे पद है, दधी मथी दूध काढ़ी लियो, दार दई छोई, राणा विष को प्यालो भेजियो, पिय मगन हुई। यहाँ पर दधी का अर्थ होता है दही, मथी इसका अर्थ होता है मथकर, ध्रुत इसका अर्थ होता है घी, काढ़ी इसका अर्थ होता है निकाल कर, डार दई इसका अर्थ होता है फेंक दी या एक और रख देना, छोई इसका अर्थ होता है मथानी, भेजियो इसका अर्थ होता है भेजा, पिय इसका अर्थ होता है पीकर, मगन इसका अर्थ होता है मग्न, तल्लीन हो जाना, मग्न हो जाना। यहाँ पर कवि मीराबाई कहती है कि जैसे दही को मथकर घी निकाल लेने के बाद मथानी को एक और रख दिया जाता है, वैसे ही मैंने इस भव सागर का मंथन कर श्री कृष्ण के प्रेम रूपी सार तत्व को एकत्र कर लिया है और सांसारिकता को किनारे रख दिया है। मीराबाई कहती है कि राणा ने जहर का प्याला भेजा था, पर उसे मैंने खुशी खुशी पी लिया। मीरा का पहला पद, उसके अंतिम पद की बात कर दूं। अब तो बात फैल गई, जाने सब कोई, मीरा राम लगन लागी, होनी होई सो होई।
यहाँ पर जाने इसका अर्थ होता है जान गए। राम लगन लागी इसका अर्थ होता है भगवान से लगन लगना। होनी इसका अर्थ होता है होनी। होई सो होई इसका अर्थ होता है जो होना हो हो। यहाँ पे इस पद में कवि मीराबाई कहती है कि अब तो श्री कृष्ण से उनके प्रेम की बात चारों ओर फैल चुकी है और इस बात की सबको जानकारी हो गई है। मीराबाई कहती है कि अब तो भगवान से उनकी लगन लग गई है, जो होना होगा वही होगा। मीरा के पद, इसमें दूसरे पद की बात करेंगे। पायो जी मैंने राम रतन धन पायो, वस्तु अमोलक दी मेरे सतगुरु, कर कृपा अपनायो। जन्म जन्म की पूंजी पाई, जग में सबे खोवायो। खर्चे नहीं कोई चोर न लेवे, दिन दिन बढ़त सवायो। सत की नाव खिवतिया, सतगुरु भव सागर तरी आयो। मीरा के प्रभु गिरधर नागर, हरखी हरखी जस गायो। अब इसको हम एक एक पंक्ति के सब आने अंदर आने वाले शब्दार्थ की बात करता हूं मैं। पायो इसका अर्थ होता है पाया। रतन इसका अर्थ होता है रत्न। वस्तु अमोलक दी मेरे सतगुरु, कर कृपा अपनायो। इस पंक्ति में अमोलक इसका अर्थ होता है अमूल्य। दी इसका अर्थ होता है दिया। कृपा इसका अर्थ होता है कृपा। अपनायो इसका अर्थ होता है अपना लेना, स्वीकार कर लेना। जन्म जन्म की पूंजी पाई, जग में सबे खोवायो। यहाँ पे पूंजी इसका अर्थ होता है धन। सबे इसका अर्थ होता है सब। खोवायो इसका अर्थ होता है खो दिया। खर्चे नहीं कोई चोर न लेवे, दिन दिन बढ़त सवायो। यहाँ पे खर्चे इसका अर्थ होता है खर्च होना। लेवे इसका अर्थ होता है ले। बढ़त इसका अर्थ होता है बढ़ती है, बढ़ना। सवायो इसका अर्थ होता है सवाई।
आगे, सत की नाव खेवतिया, सतगुरु भव सागर तरियायो। यहाँ पे सत का अर्थ होता है सत्य, खेवतिया इसका अर्थ होता है नाव खेने वाला, यानी जो नाव चलाता है उसे खेवतिया कहा जाता है। भव सागर यानी इसका अर्थ होता है संसार रूपी सागर। तरी आयो इसका अर्थ होता है पा कर लिया। दूसरे पद की छेली पंक्ति की बात करूं, मीरा के प्रभु गिरधर नागर, हर की हर की जस गायो। इसका अर्थ यहाँ पे नागर इसका अर्थ होता है चतुर, हरकी इसका अर्थ होता है हर्ष, जस इसका अर्थ होता है यश। यहाँ पर इस पद में कुछ मुहावरे भी हैं। पूंजी पाना इसका अर्थ होता है धन कमाना। सवाया बढ़ाना इसका अर्थ होता है बहुत अच्छा बहुत अच्छा लाभ होना। भवसागर तरना इसका अर्थ होता है जीवन मृत्यु के फेरे से मुक्त होना। यश गाना इसका अर्थ होता है किसी की बड़ाई करना। इस दूसरे पद में कवि मीराबाई कहना चाहती है कि मैंने ईश्वर रूपी रत्न प्राप्त कर लिया है। मेरे सदगुरु ने मुझ पर कृपा करके यह अनमोल रत्न मुझे दिया है। मैंने यह अनमोल रत्न अपना लिया है। मैंने इस संसार में अपनी लाज त्याग दी है और अब जन्म जन्मांतर की यह पूंजी पाली है। यह ऐसी पूंजी है जो न तो खर्च होती है और न कोई चोर इसे चुरा सकता है। इतना ही नहीं, इसमें रोज सवाई वृद्धि होती रहती है, यानी रोज बढ़ती रहती है। मीराबाई कहती है कि सच्चाई की इस नाव पर सवार होकर मैंने अपने सदगुरु रूपी खीवनहार के साथ संसार रूपी सागर पार कर लिया है। मीरा खुश होकर अपने भगवान कृष्ण का गुणगान करती है।
मीरा के मीरा के पद, उसमें आगे हम तीसरे पद की बात कर लें। पग घुंघरू बाँध मीरा नाची रे, पग घुंघरू। लोग कहे मीरा भई बावरी, सास कहे कुल नासी रे, जहर का प्याला राणा जी ने भेजा, पीवत मीरा हासी रे। मैं तो अपने नारायण की हो गई आप ही दासी रे। मीरा के प्रभु गिरधर नागर, बेग मिलो अविनाशी रे। इस पद के अंदर जो पंक्तियों में आने वाले शब्दार्थ हैं उसकी मैं बात कर लूँ। पग घुंघरू बाँध मीरा नाची रे, पग घुंघरू बाँध मीरा नाची। पग घुंघरू, यहाँ पर पग इसका अर्थ होता है पैर। लोग कहे मीरा भई बावरी, सास कहे कुल नासी रे। यहाँ पर कहें इसका अर्थ होता है कहते हैं। भई इसका मतलब होता है हो गई। बावरी इसका अर्थ होता है दीवानी। कुलनासी इसका अर्थ होता है कुल यानी परिवार का विनाश करने वाली। जहर का प्याला राणा जी ने भेजा, पीवत मीरा हासी रे। यहाँ पर पीवत इसका अर्थ होता है पीते हुए। हासी इसका अर्थ होता है हंस पड़ी। मैं तो अपने नारायण की हो गई आप ही दासी रे। यहाँ पर नारायण इसका अर्थ होता है श्री कृष्ण भगवान। आप ही इसका अर्थ होता है स्वयं ही। दासी इसका अर्थ होता है सेविका। छेली पंक्ति, मीरा के प्रभु गिरधर नागर, बेग मिलो अविनाशी रे। यहाँ पर बेग इसका अर्थ होता है शीघ्र। अविनाशी इसका अर्थ होता है जिसका नाश न हो, वो यानी ईश्वर। इस छेले पद में कवि मीराबाई कहना चाहती है कि भगवान कृष्ण के प्रेम में दीवानी हो गई है। वे अपना सब कुछ भूल गई है। वे अपने पैरों में घुंघरू बाँध कर भगवत गीता में लीन होकर नाच रही है। लोग मीराबाई का यह रूप देखकर कहते हैं कि वह पागल हो गई है। मीराबाई की सास कहती है कि वह उनके कुल का अस्तित्व समाप्त करने वाली कुलनाशी हो गई है।
यह सब देखकर राणा ने मीराबाई को मारने के लिए जहर से भरा हुआ प्याला उनको भेजा, पर मीराबाई निश्चिंत होकर वह जहर भी हंसते हंसते पी गई। मीराबाई कहती है कि उन्होंने अपने आप को भगवान श्री कृष्ण को समर्पित कर दिया है और वे उनकी दासी बन गई है। मीराबाई कहती है कि हे गिरिधरधारी, हे गिरिधारी, भगवान कृष्ण आप अजर अमर हैं। हे प्रभु, आप मुझे शीघ्र दर्शन दीजिए। यहाँ पर काव्य नंबर पाँच, जिसका नाम था मीरा के पद, यहाँ पर पूर्ण होते हैं। काव्य नंबर पाँच मीरा के पद यहाँ पर पूर्ण हुआ। इस पद में आने वाले कुछ व्याकरण की बात कर लूं। सबसे पहले विलोम शब्द की बात कर लूं। साधु, इसका विलोम शब्द होता है असाधु। आंसू, इसका विलोम शब्द होता है मुस्कान। प्रेम, इसका विलोम शब्द होता है घृणा। विष, इसका विलोम शब्द होता है अमृत। चोर, इसका विलोम शब्द होता है साहूकार। तैरना, इसका विलोम शब्द होता है डूबना। दासी, इसका विलोम शब्द होता है स्वामिनी। खर्च, इसका विलोम शब्द होता है आमदनी। हंसी, इसका विलोम शब्द होता है रुलाई। प्रेम, इसका विलोम शब्द होता है घृणा। इस पद में आने वाले कुछ समास के प्रकार की भी बात कर लूं। गिरिधर, इसका समास का प्रकार होता है तत्पुरुष समास। साधु संग, तत्पुरुष समास। प्रेम बेली, कर्मधारय समास। अमोलक, बहुव्रीहि समास। भवसागर, कर्मधारय समास। गोपाल, तत्पुरुष समास। रामरत्न, कर्मधारय समास। लोकलाज, तत्पुरुष समास। कुलनाशी, तत्पुरुष समास। अविनाशी, बहुव्रीहि समास। अब कुछ इस पद में आने वाले शब्द समूह के लिए एक शब्द की भी बात कर लूं। अच्छा सच्चा व्यक्ति, साधु। भक्ति करने वाला भक्त। नाव चलाने वाला खेवतिया। पांवों से पहनने का एक गहना घुंघरू। गिरी को धारण करने वाला गिरिधर। गायों को पालने वाला गोपाल। जिसका कोई मूल्य न हो अमोलक। नदी आदि पार करने का साधन नाव।
व्याकरण पूरा होने के बाद आपको गृह कार्य करना है। गृह कार्य में जो पदों में आने वाले शब्दों के जो अर्थ बताए हैं, उस शब्द के अर्थ लिखना है। साथ ही साथ कुछ मुहावरों की भी मैंने बात की है, तो उस मुहावरों के अर्थ देकर उसको वाक्य में प्रयोग करना है। उसके बाद मैंने कुछ आपको विलोम शब्द भी समझाए हैं, उस विलोम शब्द भी आपको लिखना है। समास उसके प्रकार को भी बताकर लिखना है। शब्द समूह के लिए एक शब्द वो भी आपको लिखना है। और पाठ्य पुस्तक के अंदर काव्य पूरा होने के बाद स्वाध्याय के जो प्रश्न हैं, उस स्वाध्याय के प्रश्नों के उत्तर भी आपको आपकी नोट में लिखकर रखना है। स्वाध्याय के प्रश्नों के उत्तर में पांच प्रश्न हैं। उसमें पहला प्रश्न है, निम्नलिखित प्रश्नों के एक एक वाक्य में उत्तर लिखना है। उसमें पांच प्रश्न हैं, उस पांच प्रश्न के उत्तर लिखना है। निम्नलिखित प्रश्नों के दो तीन वाक्य में उत्तर लिखना है। ये दूसरा प्रश्न है, उसके अंदर तीन प्रश्न हैं। प्रश्न तीन, निम्नलिखित प्रश्नों के पांच छह वाक्यों में उत्तर दीजिए। उसके अंदर भी तीन प्रश्न है, उस तीन प्रश्न के उत्तर लिखना है। चौथा प्रश्न है, उचित जोड़ बनाइए और ब विभाग दिए हैं और के सामने ब, उसमें क्रम के अनुसार आपको जमा कर देना है। पांचवा प्रश्न है, आशय स्पष्ट कीजिए। उसके अंदर दो पंक्ति दी है। पहली, जन्म जन्म की पूंजी पाई, जग में सभी खोवायो, इसका अर्थ समझाना है आपको। दूसरी पंक्ति है, सत की नाव खिवतिया सतगुरु भव सागर तरी आयो। ये जो पंक्ति है इसका भी आपको अर्थ देकर समझाना है। ये गृह कार्य आपका रहेगा। इस गृह कार्य को आप अपनी नोटबुक में लिख कर रखना। जब समय आएगा तब आपकी नोटबुक में गृह कार्य जो है वो जांचा जाएगा।